आज किस वीडियो के अंदर हम लोग Science Fiction Movies को कवर करेंगे इससे पहले वाला वीडियो जिसके अंदर मैंने Science Fiction Movies कवर की थी जो Netflix पे अवलेबल है आपको काफी पसंद आया था इसलिए ये Part 2 है जिसके अंदर हम लोग और 10 Movies को कवर करेंगे जो Netflix पे अवलेबल हैं पहली वीडियो के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि most of the movies इंग्लिस में ही अवलेबल थी बट इस वीडियो के अंदर most of the movies हिंदी में ही अवलेबल हैं और आप उनको Netflix पे देख सकते हैं को kidnap कर लिया जाता है जिसके बाद बच्चों के entry होती है जो लोग अपने father mother के advance tech का use करके कैसे दुनिया को और अपने मात अपिता को बचाते हैं वही आपको इस movie के अंदर देखना है इस movie को आप Hindi language में Netflix पर देख सकते हैं नेक्स्ट मूवी है फ्रिक्स यू आर वन आफ उस यह movie 2020 में आए थी यह एक जर्मन मूवी है जो कि एक superhero मूवी है जिस movie के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक लड़की की जो की normal सी एक fast food चैन में काम करती है एक shop के अंदर काम करती है और उसकी life काफी normal चलती है बट यह किस तरह इन superpowers को सम्हालती है वो आप इस movie के अंदर देखी यह movie English language में Netflix पे available है थर्ड मूवी है How I Become Superhero यह movie भी 2020 में आय थी और यह भी एक superhero movie है बट यह movie हिंदी में available है इस movie के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है हमारे heroes की जो की police में है और इनको पकड़ना एक ऐसे आदमी को जो कि superheroes की powers को निकाल के drugs के अंदर बेच रहा है मतलब कि उस drug को अगर कोई भी normal इंसान consume करेगा तो उसके अंदर superhuman abilities आ जाएंगी वो एक superhuman superhero बन जाएगा हमारे heroes को यह पुलिस वालों को उस आदमी को पकड़ना रोकना है क्योंकि इसकी वैसे सहर के अंदर आनी देखने को मिलती है एक advanced space mission की जो कि कुछ सालों का mission ओता और इसको दूसरे planet पे भेजा गया होता मतलब कि इंसान एक advanced spaceship के अंदर बैट के दूसरे planet के ओपर गए होते हैं और ये लोग अब वहां से वापस आ रहे होते हैं लेकिन एक इंसान जोगी पृत्वी पर है और क्या कारण जिसकी वैसे पृत्वी से जिवन खत्म हो गया है वो आप इस movie के अंदर देखी ये movie Hindi language में नेट्फिक्स पे अवलेबल है next movie है battle Los Angeles ये movie 2011 में आई थी इस movie के अंदर हमें कहानी देखने को मिलते है अर्थ की जहाँ पे normal days अपका चल रहा होता है लेकिन इतने में को बचाना ही है साथ में उनको civilians को भी बचाना है वो भी ऐसे लोगों से जो highly advanced है उनके weapons क्या के उनकी technology क्या के US Marine के technology कहीं भी नहीं टिकती ऐसे में किस तरह हमारे heroes अपने आपको civilians को बचाते वह आप इस movie के अंदर देखिए काफी अच्छी movie और Hindi language में अबलेबल है next movie इस movie 2020 में आई थी इस movie के अंदर हमें एक Mars Mission देखने को मिलता है अब इसमें क्या खास है क्योंकि आपने बहुत सारी movies अभी तक देखिऊंगी जिसके अंदर Mars Mission इंसानों ने पूरा किया है लेकिन इस movie के अंदर खासियत यह है कि तीन crew members होते हैं जिनको Mars Mission complete करना होता एक आदमी होता है दो औरते होती है लेकिन यहां पर problem तब खड़ी हो जाती है जब एक अंचाहा आदमी या कहें महमान इनके spaceship के अंदर आ जाता है वो कोई alien यह human है जो कि एक worker है NASA के अंदर काम करता था और जब spacecraft launch हो रहा था तब वो उसी के अंदर गलती से बहोस हो गया था और वो इ इसे में यह लोग किस तरह सर्वाइब करते हैं इतने खतरनाक मिशन को वह आप इस मूवी के अंदर देखिए यह मूवी हिंदी लैंग्विज में नेट्फिक्स पे अवलेबल है आप सब लोगोंने man of steel मूवी देखी होगी जो कि Superman की मूवी और उसके अंदर आपने उसकी एक alien की या Superman की क्रिप्टॉन से पिर्थवी पे आता है एक family उसको पाल लेती क्योंकि उनके पास कोई भी बच्चा नहीं होता लेकिन उसके बाद जैसे जैसे वो बड़ा होता है उनको पता लगता है कि इसके इंदर सूपर प्रावर्स तो है लेकिन यह एक बहुत बुरा इंसान है ऐसे में आगे क्या होता वो आप इस movie के अंदर देखिए यह movie Hindi language में Netflix पे अवलेबल है नेक्स्ट मुवी है नेक्स जुन यह एक animated science fiction मुवी है लेकिन है बहुत कमाल कि इस movie के अंदर हमें कहानी देखने के मिलती है एक लड़की की जिसके father गुजर गये हैं और ये secret project है जिसको I think 007 कहा जाता है यह लड़की जब पहली बार उस robot से मिल दी है तो यह लोग एक दूसरे को इतना समझ नहीं पाते हैं लेकिन धीरी धीरी यह दोनों एक दूसरे के काफी प्यार करने लगते हैं मतलब कि एक robot एक human से बहुत ज़्यादा प्यार करने लगता है ल मूवी 2020 में आई दी है और इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने के मिलती है मीटराइट की जो कि प्रित्वी से कुछी समय में टकराने वाला है जिसको रोकने के लिए इंसान बहुत सारी मिसाइल्स फायर कर देते हैं उसके उपर जिसकी वयासे वह मीटराइट तो खत्म हो जाता है लेकिन chemical reaction की वैसे क्योंकि उस मीटराइट से बहुत सारे chemicals निकलते हैं और fire के contact में वो आ गया है जिसकी वज़ा से प्रित्वी पर जितने insect हैं मतलब कीड़े मकौड़े हैं जो कि बहुत छोटे होते हैं वो अचानक से बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं हम इंसान प्रित्वी को तो बचा लेते हैं लेकिन अपने आपको नहीं बचा पाते हैं क्योंकि वो जो इंसेक्ट ने अब इंसानों को खाना सुरू कर देते हैं इंसान underground हो गए हैं प्रित्वी के अंदर रहते हैं वहां से बाहर निकलते ही नहीं है ऐसे में एक लड़का जो के अंदर देखें यह movie unfortunately सिर्फ English language में ही Netflix पर अबलेबल है फिर्स्ट मुवी है एक्स मकीना यह movie 2014 में आई थी इस मुवी के अंदर हमें एक प्रोग्रामर की कहानी देखने को मिलती है जो कि एक बहुत बड़ी AI development company के अंदर काम करता है इसके काम से इसका जो बहुत से बहु AI बनाना यह दोनों चाहते है लेकिन समस्तिया यहां पर यह है कि तीनों लोग यहां नहीं की बॉस यह लड़का और वो जो रोबोट है इन तीनों के दिमाग में कुछ और ही चल रहा है तो ऐसे में आगे क्या होता है वह आप इस movie के अंदर देखिए यह movie Hindi language में available है इस movie को सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स वीडियो में